Hello friends, welcome back to my YouTube channel So friends, अब आप लोग का 12th का रिजल्ट भी आ चुका है तो आप में से कई सारे लोग सोच रहे होंगे BBA करने की, BCOM करने की, BCA करने की और जो लोग BTEK करने की सोच रहे हैं तो JEE का रिजल्ट भी आ चुका है तो कई सारे लोग BTEK के लिए IIT जाएंगे कई सारे लोग NIT जाएंगे और कई सारे लोग Private College में जाएंगे तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को जिस College के बारे में बताऊंगा वो one of the best Private College है इन 36 गड़ मैं बात करूँ उसकी NIRF रैंकिंग की तो वो Top 100 College में आता है इंडिया में अगर मैं बात करूँ उसकी AICTE रैंकिंग की तो वो Gold केटेग्री में आता है तो आप लोग सोच सकते हैं College कितना अच्छा होगा अगर आप लोग महां से अपना graduation और post graduation करते हैं तो आप लोग को अच्छा खासा placement मिल जाएगा तो अब बात आती है College की तो उस College का नाम है Rungta Group of Institutions अगर मैं बात करूँ इसकी Location की तो वो है बिलाई 36 गड़ में तो सबसे पहले मैं आप लोग को College की कुछ basic information प्रोवाइट करता हूँ सबसे पहले बात आती है College established कब हुआ था तो College established हुआ था 1999 में अब बात आती है College की Location की तो College है बिलाई 36 गड़ में अगर हम मैं बात करूँ College कितने एरिया के अंदर spreaded है तो College 150 प्लस एकर्स के अंदर spreaded है अगर हम मैं बात करूँ तो College कौन-कौन से course प्रोवाइट करता है तो College जो course प्रोवाइट करता है वो है BTEC, MTEC, MBA, MCA, BBA, BCA, Polytechnic और BTEC में College आपको कही सारी branches प्रोवाइट करता है जैसे CSE, Computer Science, Engineering, IT, Information Technology Mechanical Engineering, Civil Engineering, Electrical Engineering और भी कही सारी ब्रांच College आपको प्रोवाइट करता है अब बात करते हैं fees की, तो सबसे पहले बात आती है BTEC की अगर आप लोग वहाँ से BTEC करते हैं तो आप लोग की एक साल की fees होगी 75,000 और यही same fees रहेगी for 4 years अब बात करते हैं MTEK की अगर आप लोग वहाँ से MTEK करते हैं तो आप लोग की एक साल की fees होगी 69,000 और यही same fees होगी for 2 years अब बात करते हैं MBA की, अगर आप लोग वहाँ से MBA करते हैं तो आप लोग की एक साल की fees होगी 50,000 और यही same fees होगी for second year अब बात करते हैं BBA की, अगर आप लोग वहाँ से BBA करते हैं तो आप लोग की एक साल की fees होगी 26,000 और यही same fees होगी 2nd और 3rd year की भी और अगर अब मैं बात करूँ BCA की तो BCA की भी same fees है 26,000 और यही same fees रहेगी for 2nd and 3rd year अगर अब मैं बात करूँ Paul Technic की तो आप लोग की Paul Technic 3 years की होती है अगर मैं बात करूँ उसकी एक साल की फीस की तो उसकी एक साल की फीस है 25,000 और यही सेम फीस रहेगी 2nd और 3rd year की अगर हम मैं इनी सब courses की eligibility criteria की बात करूँ तो सबसे बहले अगर आप लोग B.Tech करते हैं तो आप लोग की 10 plus 2 में 60% होनी चाहिए और अगर आप लोग M.Tech करते हैं तो आप लोग की graduation में 50% होनी चाहिए और अगर आप लोग MBA करते हैं तो भी आपकी graduation में 50% होनी चाहिए और अगर आप लोग B.B.A. करते हैं तो आप लोग की 10 plus 2 में 50% अबब होनी चाहिए और अगर आप लोग BCA करते हैं तो आप लोग 10 प्लस 2 क्लेयर होने चाहिए और अगर आप लोग Paul Technic करना चाहते हैं तो आप लोग की 10 पे 35 प्लस परसेंट होनी चाहिए तो दोस्तों अगर आप लोग यहां से अपनी graduation या post graduation करते हैं तो उसके बाद जो सबसे main चीज होती है वो होती है placement तो अब हम बात करते है placement की तो college 100% placement का दावा करता है और आज तक college में 300 प्लस companies visit कर चुकी है अगर मैं college की आज तक के highest package की बात करूं तो college का आज तक का highest package है 48 LPA अगर मैं बात करूं college के average package की तो college का average package है 3-4 LPA के बीच में अभी मैंने आप लोग को placement के बारे में बताया अब बात आती है companies की जो college में companies visit करती है वैसे तो college में आज तक 300 प्लस companies visit कर चुकी है अभी मैं आप लोग को कुछ top 6 या 7 companies बताऊंगा जो college में visit करती रहती है regular basis में तो सबसे पहले जो company आती है वो है Infosys, Wipro, TCS, Mahindra Tech, Amazon, Byjuice और भी कही सारी companies college में visit करती रहती है दोस्तों अगर आप किसी भी college में admission लेते हैं तो सबसे important चीज होती है उस college की ranking अगर मैं बात करो रुंग्टा college को क्या rank provide है तो जैसे मैंने आप लोग को starting में बताया था college को NIRF ranking provided top 100 colleges इंडिया अगर मैं बात करो इंडिया टुडे की तो इंडिया टुडे ने 27th position provide की रिये out of 238 अगर मैं बात करो टाइमस ओफ इंडिया की तो टाइमस ओफ इंडिया ने 51th position provide की रिये out of 216 तो दोस्तों ये तो मैंने आप लोग को college की ranking के बारे में बताया अब बात आती है college की faculties कैसी है तो college की faculty काफी supportive है आप लोग किसी भी project में अगर काम करते हैं तो faculty आपको बहुत जादा support करती है और 90 plus faculty PhD holder है पाता आती है facilities की तो college जो आपको facilities provide करवाता है वो है सबसे पहले college आपको library provide करवाता है canteen provide करवाता है sports provide करवाता है sports में आप لوग के लिए both indoor और outdoor sports है अगर मैं बात करूँ कुछ outdoor sports की तो outdoor sports में college आपको football ground, cricket ground, ballie ball court, basketball court और भी कही सारी sports provide करवाता है और gym provide करवाता है, gymnastic provide करवाता है, ऐसे कई सारी facilities college आपको provide करवाता है, तो दोस्तों, अब मैंने आप लोग को complete एक overview provide कर दिया college का, अगर आप लोग की तब भी कोई query रह जाती है, तो मैंने description box में google form provide कर रखा है, आप लोग वहां से अपनी query पूछ सकते हैं, और वरना मैंने phone नमबरी प्रोवाइट कर रखा है आप लोग डाइरेक्ट कॉन्टेक्ट करके भी अपनी क्यारी पूछ सकते हैं तो दोस्तों अगर आप लोग 100% सेर हो जाते हैं कि हमें इसी कॉलेज में एडमिसन लेना है तो मैंने description box में एक discount link भी provide कर रखी है अगर आप लोग मेरी discount link को use करके किसी भी course के लिए application form भरते हैं तो आप लोग की 50% fees off हो जाती है application form की तो चलो दोस्तों अब इस वीडियो को all लंबी न करते हुए इस वीडियो को यहीं पर को end करते हैं अगर आपको मेरी यह वीडियो informative लगी तो please मेरी YouTube चैनल को like करिए अपने दोस्तों के साथ share करिए और please मेरी YouTube चैनल को subscribe करना न भूले तो चलो मिलते हैं आप लोग से बहुत जल एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए bye stay tuned